ये रहे साठ लाख रुपए। किसी भी सेलिब्रिटी या पॉलिटिकल पार्टी को पैसों की लांच देकर अनफॉलो करवाना कितना मुश्किल होता है। इस क्रेजी challenge के लिए इंडिया के एक साइंटिस्ट राज रघुनाथन ने एक्सपेरिमेंट किया। challenge बहुत ही सिंपल था। ये सारे लोगों को दो चिकन के फ़ोटोज़ दिखाए गए। उनमें से एक चिकन दिखने में प्लम्प यानी तगड़ा और मांसल था, और दूसरा चिकन दिखने में पतला दुबला सा था। इसके साथ उन सारे लोगों को ये भी बताया गया था कि ये तगड़ा दिखने वाला चिकन नेचुरल चिकन है और ये दुबला पतला दिखने वाला चिकन जेनेटिकली इंजीनियर्ड है। अब इन सारे लोग में से आधे लोगों को अलग करके उन्हें ये बताया गया कि ये नेचुरल चिकन खाने में काफ़ी हेल्दी है, पर इसका टेस्ट बहुत ख़राब है। पर ये जेनेटिकली इंजीनियर्ड चिकन खाने में इतना हेल्दी नहीं है, पर इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अब जो बाकी के आधे लोग थे उन्हें इसका उल्टा बताया गया कि ये नेचुरल चिकन का टेस्ट बहुत बढ़िया है, पर ये खाने में इतना हेल्दी नहीं है, और ये जेनेटिकली इंजीनियर्ड चिकन खाने में काफ़ी हेल्दी है, पर इसका टेस्ट बहुत ख़राब है। और फिर उन सारे लोगों को इन दोनों में से किसी एक चिकन को चूज़ करने के लिए बोला गया। मैं आपको बताऊँ तो रिजल्ट इतना शॉकिंग नहीं था। इन दोनों ग्रुप में से मेजोरिटी ऑफ लोगों ने इस चिकन को चूज़ किया। क्यों? तो जब पहले ग्रुप को पूछा गया कि आप लोगों ने इस चिकन को क्यों चूज़ किया, तो उन लोगों ने बताया कि आपने बोला था ना कि चिकन खाने में हेल्दी है पर इसका टेस्ट बहुत ख़राब है, तो टेस्ट इतना मैटर नहीं करता, खाना हेल्दी होना चाहिए। अब दूसरे ग्रुप को पूछा गया कि तुम लोगों ने इस चिकन को क्यों चूज़ किया, तो उन लोगों ने बताया कि आपने बोला था ना कि ये चिकन खाने में इतना हेल्दी नहीं है पर इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, तो खाने में टेस्ट बढ़िया होना चाहिए, खाना हेल्दी हो या ना हो वो तो इधर उधर चलता है। तो दोनों ग्रुप ने सेम चिकन को चूज़ किया पर रीजंस अलग अलग बताए। अगर मैंने भी आपको इन दोनों में से किसी एक चिकन को चूज़ करने के लिए बोला होता तो आप में से भी मेजोरिटी ऑफ लोगों ने बिना सोचे बिना सोचे इसी चिकन को चूज़ किया होता। क्यों? क्योंकि देखने में अच्छा लग रहा है। आप कभी शाक भाजी लेने गए हो अपनी माँ के साथ? वहाँ पर भी ये होता है। Let's say list में कहीं पर भी धनिया लिखा ही नहीं है, पर माँ जब स्टोर पे जाती है तो उनको हरा भरा एकदम फ्रेश धनिया दिखता है, तो माँ फट से उसे खरीद लेती है। फिर जब आप पूछते हो कि माँ लिस्ट में धनिया तो लिखा नहीं है, क्यों लिया, तो माँ बोलेगी अब बेटा धनिया आंखों के लिए अच्छा होता है। माँ ये नहीं बोलेगी धनिया दिखने में इतना अच्छा लग रहा था कि लेने का मन हो क्या। और माँ ऐसा क्यों करती है? क्योंकि सोसाइटी में अगर आप अपनी चॉइस को इमोशनली जस्टिफाई करोगे तो कोई आपके रिस्पॉन्स को एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्योंकि सोसाइटी में हमें क्या सिखाया जाता है, आपको साइंटिफिक बनना है, आपको रैशनल थिंकिंग रखनी है, आपको लॉजिकल बनना है। पर प्रॉब्लम ये है कि हम सब emotional creatures हैं, इसलिए धनिया लेने से लेकर रोल मॉडल चूज करने से लेकर लाइफ पार्टनर चूज करते वक्त भी हम इमोशनली डिसीजंस ले लेते हैं। पर जब उन चॉइस को जस्टिफाई करने की बारी आती है, सोसाइटी में दिखाने की बारी आती है, तब हम उन इमोशनली लिए गए डिसीजंस के ऊपर एक लॉजिक की चद्दर लगा देते हैं ताकि उसके नीचे छुपा हुआ इमोशनल डिसीजन किसी को दिखे ना। और इसीलिए माँ धनिया लेने के बाद ये नहीं बताती बेटा देखने में इतना अच्छा लग रहा था, ले लिया। नहीं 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 नहीं, माँ आपको साइंटिफिक रैशनल रीजंस बताती हैं कि बेटा धनिया आंखों के लिए अच्छा होता है। और यही वजह है कि जब आप कोहली फैंस को पूछते हो कि भाई तेरे को कोहली क्यों पसंद है, तो वो आपको रैशनल लॉजिकल रीजंस बताते हैं कि कोहली की फिटनेस देख, कौन है उससे ज़्यादा फिट, उसकी टेक्निक देख, उसका टेस्ट रिकॉर्ड देख। वो ये नहीं बोलेंगे मेरे को चीकू पसंद है, सिंपल है। और इस फिनोमेना को साइंस की भाषा में बोलते हैं पोस्ट हॉक रैशनलाइजेशन, और ये हम सब करते हैं। देखो, अगर आप एक डेट पे जा रहे हो या फिर कोई नए इंसान से मिल रहे हो या फिर आप कोई बिजनेस चला रहे हो, तो स्टार्टिंग में ही उन लोगों के साथ स्ट्रॉन्ग इमोशनल कनेक्शन बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता है कि एक बार लोगों ने इमोशनली आपके प्रोडक्ट को चूज़ कर लिया तो फिर वो खुद अपनी खुद की चॉइस पे लॉजिक की चादर लगा देंगे, और एक बार लॉजिक की चादर लग गई तो उसके नीचे दबा हुआ इमोशनल चॉइस को देखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। फिर वो चादर उठाते उठाते पाँच दस साल निकल जाते हैं, तब तक में आप उन्हें चड्डी बनियान बेच के करोड़ों कमा सकते हो। करते हैं ऐसे यूट्यूबर्स, जो बड़े यूट्यूबर्स होते हैं उन्होंने करीब तीन चार लाख लोगों से वो इमोशनल कनेक्शन बना रखा होता है, फिर वो उन्हीं को चड्डी बनियान बेचते रहते हैं। फिर वो कैसे वीडियो बनाए लोग देखते हैं। और ये टिप सिर्फ यूट्यूबर्स के लिए नहीं है, ये सब के लिए है। आपको स्टार्टिंग में ही लोगों के साथ स्ट्रांग इमोशनल कनेक्शन बनाना है, क्योंकि एक बार लोग आपकी प्रोडक्ट से इमोशनली कनेक्ट हो गए तो फिर उन लोगों के लिए स्विच करना बहुत मुश्किल हो जाता है। कोहली फ़ैन को रोहित फ़ैन में स्विच करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये लेसन ज़िंदगी भर याद रखना। धन्यवाद।